हेलो स्टूडेंट, welcome to this video. इस वीडियो में हम प्रश्न बैंक कक्षा 11वीं हिंदी का काव्यखंड का पार्ट सेकंड लेकर आए हैं और इसका पूरा सॉल्यूशन हम आपको इस वीडियो में देंगे। जैसा कि आप सब जानते हैं, पार्ट फर्स्ट जो वीडियो आया था उसमें हमने आपका हिंदी का काव्यखंड है जो उसका जो दो अंक के प्रश्न हैं, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है, सभी हम इनके सॉल्यूशन देख चुके थे। पार्ट फर्स्ट का वीडियो नहीं देखा है तो उनको देख लेना, क्योंकि हमने सभी हैंड रिटन नोट में आपको प्रोवाइड कराए हैं। जितने भी क्वेश्चन मैंने आपको इस प्रश्न बैंक के सॉल्यूशन सभी दिए हैं मैंने, जो ये क्वेश्चन आप देख सकते हैं यहाँ पर दो अंक के जितने भी सारे क्वेश्चन हैं, सभी क्वेश्चन के आंसर मैंने हैंड रिटन नोट में आपको Pdf सहित आपको प्रोवाइड कराया है। उस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक भी दिया है, तो उसका Pdf भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, तो इन सभी क्वेश्चंस के आंसर मैंने उसमें बताए हैं पार्ट फर्स्ट के वीडियो में। आप इस वीडियो को कैसे देख सकते हैं, चैनल प्लेलिस्ट पर जाकर देख सकते हैं या फिर आप लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसके थ्रू देख सकते हैं। ठीक है, आज हम क्या करेंगे, आज आपका सेकंड पार्ट लेकर आए हैं जिसमें आपके जो तीन अंक के सभी क्वेश्चन इनके सॉल्यूशन हम देखने वाले हैं। देखिए यहाँ तक के जो क्वेश्चन है देख सकते हैं आप यहाँ पर एक दो एक से लेकर सात तक के जो क्वेश्चन है ये सभी के आंसर हम आज आपको हैंड रिटन नोट में प्रोवाइड कराएंगे। जिनने फर्स्ट फर्स्ट नहीं देखा उसको जरूर देख लेना, क्योंकि ऊपर के सभी क्वेश्चन उसमें हमने सॉल्यूशन आपको दिए हैं। अब जो देखिए आठ नौ और दस, यानी ये कवि परिचय और लेखक परिचय के जो क्वेश्चन है ये हम आपको अलग से वीडियो बनाएंगे, उसमें आपके लिए प्रोवाइड कराएंगे, क्योंकि सभी इंपॉर्टेंट है। बाकी के जो क्वेश्चन आंसर हैं आपके सात तक के हम सभी देखते हैं। ठीक है, इस वीडियो का Pdf भी मैं आपको बताऊंगा कैसे डाउनलोड करना है, लेकिन Pdf कुछ घंटों बाद उपलब्ध होगा आपके लिए। तो पहले वीडियो को पूरा देखिए और वीडियो में जो भी मैं बता रहा हूँ उसको सुनिए, क्योंकि आप सुनेंगे तो आपसे काफ़ी सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ऐसे आते हैं आपके एग्जाम में जो आपके क्वेश्चन के अंदर से बन जाते हैं, तो इसको जरूर से आपको पूरा पढ़ना चाहिए। तो देख सकते हैं यहाँ पर जो पचहत्तर पचहत्तर शब्दों में आपको आंसर लिखने हैं तीन अंक के, तो इनके आंसर हैं। पहला क्वेश्चन है, कबीर के अनुसार अज्ञानी गुरुओं की शरण में जाने पर शिष्यों की क्या गति होती है? तो इसका आंसर है, अज्ञानी गुरुओं की शरण में जाने पर शिष्यों का भला नहीं होता, अपितु ऐसे गुरु इन शिष्यों को गलत रास्ते दिखाते हैं। अभिमान के कारण ये ईश्वर को प्राप्त नहीं कर पाते और गुरु एवं शिष्य दोनों का अंत में बुरा होता है। फर्स्ट क्वेश्चन हो गया। सेकंड है, कबीर की दृष्टि में ईश्वर एक है, इसके तर्क में उन्होंने इसके इस तथ्य की पुष्टि के लिए उन्होंने क्या तर्क दिए हैं? तो इसका आंसर आप सब देख सकते हैं यहाँ पर। कबीर का मानना है कि ईश्वर एक है। ठीक है, तो इसका जो तर्क है उन्होंने ये तर्क प्रस्तुत किए हैं, सभी में एक ही ज्योति समाई है, संसार में सब जगह एक पवन व एक ही जल है, एक ही मिट्टी से सभी बर्तन बने हैं, सभी प्राणियों के लिए ईश्वर, सभी प्राणियों में एक ही ईश्वर विद्यमान है। लोग, अगला क्वेश्चन है आपका थर्ड वाला, ठीक है, ये यहाँ तक हो गए। उसके बाद थर्ड क्वेश्चन आपका दिया गया है, लोग मीरा को बावरी क्यों कहते हैं? ठीक है, तो जितने भी क्वेश्चन हैं सभी इंपॉर्टेंट हैं आपके लिए प्रश्न बैंक के, तो सभी को आपको कंप्लीट करना है वार्षिक परीक्षा के लिए।
और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।
क्योंकि सब्सक्राइब कर लेंगे तो सभी वीडियोस आप तक पहुंचते रहेंगे। तो देख सकते हैं मीरा कृष्ण भक्ति में अपनी सुध बुध खो बैठी है, तो ये मीरा को बावरी क्यों कहते हैं, इसका आंसर है। पूरा आंसर आप पढ़ सकते हैं, आपके सामने दिख रहा है आपको।
उसके बाद अगला क्वेश्चन है, पथिक कविता के अनुसार कवि ने सागर तट पर सूर्यो सूर्योदय वर्णन किस रूप में किया है? इसका आंसर आप देख सकते हैं। पथिक के माध्यम से समुद्र पर सूर्योदय का वर्णन करते हुए कवि कहते हैं कि इस समय समुद्र की सतह है से सूर्य का बिंब अधूरा निकल रहा है, अर्थात आधा सूर्य जल के अंदर है तथा आधा बाहर है। ऐसा लगता है मानो यह लक्ष्मी देवी स्वर्ण मंदिर का चमकता हुआ कंगूरा हो। पथिक को लगता है कि समुद्र ने अपनी पुण्य भूमि पर लक्ष्मी की सवारी लाने पर सवारी लाने के लिए अति प्यारी सोने की सड़क बना दी है। सुबह सूर्य का प्रकाश समुद्र तल पर सुनहरी सड़क का दृश्य प्रस्तुत कर रहा है। ठीक है, तो ये इसका आंसर हो गया। सभी क्वेश्चन मैंने खुद इसको लिखा है ताकि आपके लिए हम आंसर प्रोवाइड करा सकें। जिस सब्जेक्ट के चाहिए कमेंट जरूर कर देना और वीडियो को लाइक करते रहना। वीडियो को लाइक करेंगे तो जल्द से जल्द वीडियो आएंगे, क्योंकि अभी मैं कुछ कारणों से व्यस्त था जिसकी वजह से वीडियो नहीं आ पाए, बट अब वीडियो आएंगे। ठीक है, तो वीडियो आते रहेंगे, बस लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए नहीं किया तो। बेया की कविता में कवि ने किसान की पीड़ा का जिम्मेदार किसे बताया है? तो कवि ने किसान की पीड़ा के लिए जमींदार, महाजन तथा कोतवाल को जिम्मेदार बताया है। जमींदार ने षड्यंत्रों की मदद से किसान को जमीन से बेदखल कर दिया। उसके करिंदों ने किसान के भी जवान बेटे को पीट पीट कर मार दिया। महाजन ने मूलधन तथा ब्याज की वसूली के उसके घर बैल और गाय को नीलाम करवा दिया। ठीक है, तो ये सभी कारण थे। उसके बाद घर की याद कविता में कवि ने पिता के व्यक्तित्व की कौन कौन सी विशेषताओं को चित्रित किया है, वाला क्वेश्चन, इसका आंसर आप देख सकते हैं। घर की याद कविता में कवि ने पिता के व्यक्तित्व की निम्न विशेषताओं को उकेरा है या चित्रित किया है। कुछ विशेषताएं आपके सामने दी गई हैं, इनको आपको पढ़ लेना है और बाकी आप ज़्यादा डिटेल में लिखना चाहते हैं तो आप बुक से पढ़ सकते हैं, बस इतना ही लिख देंगे तो आपको पूरा नंबर मिल जाएंगे। ठीक है, पिताजी पूर्णतः स्वस्थ हैं, और ये वाला आप याद रखिए, पिताजी गीता का पाठ करते हैं, ये आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में बनेगा, ये क्वेश्चन बनता है और आपका पूछा भी गया है कई परीक्षाओं में। पिताजी गीता का पाठ करते थे, जो आपकी घर की याद कविता है उसमें पूछा गया कि पिताजी कौन सा पाठ करते थे, तो गीता का पाठ करते थे। ठीक है, जो मैं आपको बताता हूँ अलग से जो पॉइंट होते हैं क्वेश्चन के अंदर के, इनको अच्छे से याद रखना क्योंकि ये आपके ऑब्जेक्टिव में बनते हैं और ऑब्जेक्टिव तभी आपके सही होंगे जब आप पूरा पढ़ेंगे। ठीक है, अगला क्वेश्चन है जो कि आपका लास्ट क्वेश्चन इसका है, ना हो कमीज तो पाँव से पेट पेट ढक लेंगे, यह लोग कितने मुनासिब हैं इस सफ़र के लिए। उपरोक्त शेर में कभी आम जनता की कौन सी प्रवृत्ति की ओर इंगित करना चाहता है? ठीक है, तो ये सब आपके बुक के अंदर से कुछ क्वेश्चन आपके बने हुए हैं एनसीईआरटी के, तो उसका आंसर इस प्रकार से आप लिखेंगे। भारत के लोग इतने दीनहीन तथा दबे कुचले हैं कि कभी अपने अभावों का रोना नहीं रोते। उन्हें पहनने के लिए कमीज ना हो तो अपने अधिकारों के लिए संघर्ष नहीं करते, अपितु भी अपने पाँवों को सिकोड़ कर अपना पेट ढकने का प्रयास करते हैं। उनमें विरोध की भावना मर चुकी है। अतः उपरोक्त शेर में कभी आम जनता की अपने अधिकारों के लिए संघर्ष ना करने की प्रवृत्ति की ओर इंगित करना चाहता है। ठीक है, तो इसमें क्या इंगित करना चाहता है? अपने अधिकारों के लिए संघर्ष न करने की प्रवृत्ति को इंगित करना चाहता है। ठीक है, तो इस प्रकार से इसका आंसर हो गया और लगभग सभी क्वेश्चन आपके हो गए।
यानी कि सभी हो गए। सात क्वेश्चन ही थे आपके तीन अंक वाले। और बाकी के जो कवि परिचय हैं वो हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, अलग से कवि परिचय का वीडियो बना देंगे, लेखक परिचय का, ठीक है। तो इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लेना। और इसका Pdf कैसे डाउनलोड करना है मैं आपको बता दूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा हमारी वेबसाइट का, वहाँ से आप इसका Pdf download कर सकते हैं। Pdf कुछ देर बाद ही उपलब्ध होगा, तो उसको चेक करते रहिए आप बार बार, ठीक है, हो सकता है आपको उपलब्ध हो जाए, ठीक है। उसके बाद यदि टेलीग्राम चैनल आप ज्वाइन करते हैं तो वहाँ पर भी आपको अपडेट मिल जाते हैं, तो उसको भी ज्वाइन कर लेना। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और सभी वीडियोज़ के लिए आप चैनल प्लेलिस्ट को विजिट जरूर कीजिए।